Morning students, today we will discuss about book work of chapter seventh. देखो बच्चों, आज जो हमारा सेवन्थ चैप्टर है उसका जो बुक वर्क है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। चैप्टर नेम है clothing our basic need. Okay, book work में हमने बच्चों कल जो बुक वर्क में था first question choose the correct answer, वो हमने कल किया था। उससे आगे का जो क्विक असाइनमेंट है बुक वर्क में उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन है वो है correct the following statement by crossing the wrong word. ठीक है, करेक्ट कीजिए जो स्टेटमेंट दी गई है उसको आप क्या कीजिए, करेक्ट कीजिए, और जो रॉन्ग है उस पर आप क्या कर दीजिए बच्चों, क्रॉस कर दीजिए। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो स्टेटमेंट है वो है synthetic fibre are called natural या मैन मेड फाइबर। जब हमने चैप्टर पढ़ा तब हमने पढ़ा है बच्चों सिंथेटिक फाइबर, सिंथेटिक का हिंदी में मीनिंग होता है कृत्रिम, या सिंथेटिक फाइबर को हम क्या कहते हैं, मैन मेड। तो यहाँ पर जो हमारी स्टेटमेंट है वो क्या होगी कि सिंथेटिक फाइबर आर नेचुरल नहीं आएगा, नेचुरल पर क्या हो जाएगा, क्रॉस, और यहाँ पर क्या आएगा, man made fibre fibres. Okay, उसके बाद देखो बच्चों जो सेकंड स्टेटमेंट है वो है synthetic clothes are waterproof non waterproof. तो देखो जो नेचुरल क्लोथ्स होते हैं वो क्या होते हैं, वाटरप्रूफ नहीं होते हैं। हमने चैप्टर पढ़ा था, वह हमने पढ़ा है कि जो सिंथेटिक क्लोथ होते हैं वही क्या होते हैं, वाटरप्रूफ। जैसे कि फॉर एग्जांपल क्या था, रेनकोट। तो यहाँ आएगा सिंथेटिक क्लोथ आर वाटरप्रूफ और नॉन वाटरप्रूफ पर क्या आ जाएगा, क्रॉस आ जाएगा। ओके, अब हम थर्ड स्टेटमेंट है हमारी during winter we wear dark colour dark coloured light coloured cloth. कि विंटर सीजन में हम पहनते हैं डार्क कलर्ड क्लोथ पहनते हैं, लाइट कलर्ड क्लोथ पहनते हैं। तो देखो बच्चों इसमें आएगा कि जब विंटर सीजन आता है तो उस दौरान हम कैसे कपड़े पहनते हैं, डार्क कलर्ड क्लोथ पहनते हैं, और जो लाइट कलर क्लोथ है उस पर क्या आ जाएगा, क्रॉस आ जाएगा। ओके, उसके बाद बच्चों हमारी फोर्थ स्टेटमेंट है कि swimming costume are made up of synthetic या नेचुरल फाइबर। जो स्विमिंग स्विमिंग कॉस्ट्यूम होता है बच्चों वो बना हुआ होता है सिंथेटिक फाइबर का। क्यों? क्योंकि वो क्या होता है, वाटर को लेस एब्जॉर्ब करता है, वाटर को कम एब्जॉर्ब करता है। वो किसका होता है, सिंथेटिक फाइबर का, न कि नेचुरल फाइबर। नेचुरल फाइबर पर क्या आ जाएगा, क्रॉस आ जाएगा।
ठीक है, देखो बच्चों जो थर्ड स्टेटमेंट थी उसमें था कि विंटर सीजन में हमें डार्क कलर क्लोथ पहनने चाहिए या लाइट कलर। तो इसमें एक बात और बताना चाहूँगी कि मैं जो हमने जब चैप्टर पढ़ा तब हमने पढ़, बताया था मैंने कि जो डार्क कलर क्लोथ होते हैं वो हीट को मोर एब्जॉर्ब करते हैं और जो लाइट कलर के क्लोथ होते हैं वो हीट को लेस एब्जॉर्ब करते हैं। जैसे कि ब्लैक कलर है वो हीट को मोर एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, और वाइट कलर है वो क्या है, हीट को लेस एब्जॉर्ब करता है। तो विंटर सीजन में हम डार्क कलर क्लोथ इस वजह से पहनेंगे कि मोर हीट को एब्जॉर्ब करेंगे डार्क कलर क्लोथ, और हमें कैसे रखेंगे, हमारी बॉडी को कैसे रखेंगे, हॉट रखेंगे, वार्म रखेंगे। ओके, तो इसी वजह से हम क्या है, डार्क कलर के क्लोथ पहनेंगे। इसके साथ बच्चों आपको एक बात और याद रखनी है कि जो डार्क कलर होता है वो गुड एब्जॉर्बर है हीट का, मीन्स ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करता है, लेकिन इसके साथ साथ हीट रेडिएटर भी है। हीट रेडिएटर का मतलब है कि हीट को रिलीज करने वाला, ठीक है, वो हीट को भी क्या है, रिलीज भी करता है। जितनी जल्दी एब्जॉर्ब करता है उतनी जल्दी ही हीट को रिलीज कर देता है। मीन्स कि वाइट कलर के कंपैरिजन में वो हीट को एब्जॉर्ब भी ज़्यादा करता है और हीट को रिलीज भी ज़्यादा करता है, मीन्स ठंडा भी जल्दी ही होगा वाइट कलर के कंपैरिजन में। ओके, उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है बच्चों फिल इन the blanks, कि ब्लैंक्स दिए गए हैं और इसमें आपको क्या करना है, फिल करना है। ठीक है, फिल करने में आप क्या करोगे, जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो क्या है, dash is natural fibre which we get from plants, कि डैश है वो नेचुरल फाइबर है जिसको हम प्लांट से ऑब्टेन करते हैं। तो क्या है बच्चों, कॉटन है। कॉटन क्या है, नेचुरल फाइबर है और जिसको हम किससे ऑब्टेन करते हैं, मीन्स हमें किससे मिलता है, वो प्लांट से मिलता है। ओके, नेक्स्ट सेकंड स्टेटमेंट है material that make up the cloth is made up of dash woven to woven together, कि जो मटेरियल्स है बने हुए होते हैं जिसका कपड़ा बना हुआ था किससे बनता है, कि किसको वुवन मीन्स किसको वुवन का मतलब किसको बुन करके हम क्या बना देते हैं, क्लोथ बना देते हैं। तो क्या होता है बच्चों, वो फाइबर होता है, फाइबर्स होते हैं, फाइबर्स से क्या बनता है, फाइबर्स को वो वोवन करेंगे तो उससे क्या बन जाता है, यार्न, और यार्न से फिर क्या बन जाता है, फैब्रिक। कि वह मटेरियल्स, कौन सा मटेरियल्स यूज होता है कपड़े बनाने के लिए, जिसको हम वुवन टुगेदर करके मीन बुन करके हम क्या बना देते हैं, क्लोथ है वो बना देते हैं। तो क्या आएगा, फाइबर, फाइबर से क्या बनेगा, यार्न, और यार्न से फिर क्या बन जाता है, फैब्रिक, और फैब्रिक मीन क्लोथ। तो यहाँ पर फिलिंग the blanks में क्या आएगा बच्चों, फाइबर्स। नेक्स्ट थर्ड जो स्टेटमेंट है, dash cloth are made from silk and wool. Silk and wool से किस कौन से क्लोथ बनते हैं, तो जो विंटर क्लोथ होते हैं वो बनते हैं बच्चों सिल्क एंड वूल से। कौन से विंटर सीजन में ही पहनते हैं ना हम वूल के कपड़े, और सिल्क के कपड़े भी किसमें, हम विंटर सीजन में ही पहनते हैं, ठीक है। तो वूल और सिल्क से कौन से कपड़े बने हुए होते हैं? विंटर सीजन में पहनने वाले। नेक्स्ट है fourth statement, the clothes that protect our body from rain are made of synthetic fibre. कहता है कि वह क्लोथ जो हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं रेन से, क्लोथ हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं रेन से, वो किसके बने हुए होते हैं? सिंथेटिक फाइबर। किसके बने हुए होते हैं? सिंथेटिक फाइबर के बने हुए होते हैं। ओके, जैसे कि हमने चैप्टर पढ़ा था, पढ़ा था कि जो रेनकोट है वो किसका बना हुआ होता है? सिंथेटिक फाइबर का बना हुआ होता है। और जो सिंथेटिक फाइबर क्यों? क्योंकि जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं वही क्या होते हैं? वाटर प्रूफ होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है match the following column A with column B. Column A को कॉलम बी के साथ आपको मैच करना है। ओके, तो कॉलम ए है हमारा विंड चीटर। विंड चीटर का आंसर क्या होगा? सिंथेटिक फाइबर, ठीक है। क्या होगा? Wind cheater synthetic fibre. Winter clothing, winter clothing क्या होगा बच्चों? वूलन। क्या होगा विंटर क्लोथिंग? वूलन। तो इसका आंसर होगा बी। अब है नेक्स्ट सिल्क। सिल्क इसका आंसर क्या होगा बच्चों? डी। सिल्क हमें किससे मिलता है? सिल्क वोम से, तो इसका आंसर होगा डी। नेक्स्ट फोर्थ स्टेटमेंट है कॉटन फैब्रिक। जो कॉटन फैब्रिक है इसका आंसर होगा ए कि नेचुरल फाइबर। कॉटन क्या है? नेचुरल फाइबर है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बच्चों हमारा वो है name the fabric made which name name the fabric by which the following article are made. कि नेम बताइए फैब्रिक का कि जो फॉलोइंग आर्टिकल्स है वो बने हुए हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर फर्स्ट क्या दिखाया गया है बच्चों? रेनकोट दिखाया गया है। और रेनकोट हमने पढ़ा है कि किससे बनता है? सिंथेटिक फाइबर से। कुर्ता पजामा है किससे बनता है? कॉटन से बनता है। मफलर है किससे बनता है? वूल से बनता है, वूलन से। ऐसे ही स्वेटर किससे बनती है? वूलन से बनती है। ये ये क्या है बच्चों? क्या है ये? टॉप ओढ़ते हैं जो टॉप कैप, ये किसकी है? ये भी वूलन से ही बनी हुई होती है। ये सब आपकी बुक में दिए गए हैं, आपको ये फिल करना है। सिंथेटिक, कॉटन, वूलन, वूलन और वूलन। ओके, तो जो ये वर्क दिया गया है बच्चों, ये आपको क्या करना है, अपनी बुक में फिल करना है और फिल करके आप इसको याद करेंगे। ओके, जो चूज़ the correct answer थे वो हमने कल करा दिए हैं, बाकी का बुक वर्क है वो आज कंप्लीट हो गया है। ये सभी आप अपनी बुक में फिल करेंगे और याद भी करेंगे। ओके, धन्यवाद बच्चों।